कहेलू आजादी ना है हौवे से तिमंगना, पद्मश्री पाके इतना धधा गईलू कंगना, रानी लक्ष्मीबाई लड़नी अंग्रेजवन के संग ना, अठारह सौ संतावन के भुला गईलू जंगना, पद्मश्री पाके इतना धधा गईलू कंगना। यह बोल बिहार की लोकगीत गायिका नेहा सिंह राठौर के हैं और आपको तो यह समझ में आ ही गया होगा कि यह किन पर हैं। जी हाँ, यह बोल विवादों की क्वीन कंगना रनौत पर ही है। नमस्कार, मैं हूं हर्षिता सिंह और आप मेरे साथ जनता जंक्शन देख रहे हैं। इस लॉकडाउन अगर कोरोना के साथ साथ कुछ हुआ है तो वो है कंगना रनौत का सोशल मीडिया पर आना और हर दिन एक विवादित बयान देना, हर रोज छाना। हर रोज कंगना रनौत बिना सिर पैर की बात बोलकर जाती हैं और विवाद शुरू हो जाता है। और इस बार फिर से उन्होंने एक बयान दिया है जिसमें वह फिर से विवादों के घेरे में आ चुकी हैं। खैर, विवाद में रहना हम आम लोगों के लिए बड़ी बात हो सकती है, लेकिन कंगना के लिए तो उनका शौक है। एक बार फिर से उन्होंने बयान दिया है जिसमें कंगना ने कहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस की आजादी भीख है, असली आजादी तो दो हज़ार चौदह में मिली। यह बात कंगना ने राष्ट्रपति के हाथों पद्म पुरस्कार लेने के बाद कही। अब इस बात पर कंगना रनौत को लेकर विवाद शुरू हो गया है। कई लोगों ने उन्हें पद्मश्री वापस करने की नसीहत दी है तो कई लोगों ने उनके पद्मश्री पुरस्कार को छीन लेने की भी मांग रखी है। इस बीच बिहार के लोकगीत गाने वाली नेहा सिंह राठौर ने अपने अंदाज में उन पर तंज कस दिया। हम आपको बता दें कि नेहा सिंह राठौर लोकगीत से ज्यादा करंट इशू पर गीत लिखती हैं और इस कारण से वो खबरों में भी बनी रहती हैं। नेहा सिंह राठौर ने जो गीत लिखा है उसका नाम धिक्कार गीत रखा है। जो धिक्कार गीत नेहा सिंह राठौर ने लिखा है उसके बोल है, काहेलू आजादी ना हो हवे से तिमंगना, पद्मश्री पाके इतना धदा गईलू कंगना, रानी लक्ष्मीबाई लड़नी अंग्रेजवन के संगना, अठारह सौ संतावन के भुला गईलू जंगना, पद्मश्री पाके काहे इतना धधा गईलू कंगना। इस गीत को लेकर YouTube पर भी खूब प्रतिक्रियाएं दी जा रही हैं। कई लोगों ने इस गीत में कंगना को अपने फिल्म मणिकर्णिका को स्मरण कर लेने को कहा है। लोगों ने कहा कि नेहा सिंह राठौर बहुत अच्छा काम कर रही हैं। उन्होंने नेहा सिंह राठौर की खूब बड़ाई भी की है। लोगों ने लिखा कि जिस जिसने बलिदान दिया ही नहीं वो क्या जाने आजादी कैसे मिलती है। नेहा सिंह राठौर ने जो गीत गाया कुल तीन मिनट एक सेकंड का है और उन्होंने खुद के YouTube चैनल पर डाला है। इसमें उन्होंने भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की भी चर्चा की है। इस गीत में उन्होंने यह भी कहा है कि कैसे हंसते हंसते आजादी के लिए फांसी के फंदे पर ये लोग झूल गए। उन्होंने लिखा है, अरे राजगुरु सुखदेव के उमंगना, हसत हसत झूल गईली फसिया के फंदना। हम आपको बता दें कि नेहा सिंह राठौर भी अक्सर पॉलिटिक्स और करंट मुद्दों पर गीत बनाती रहती हैं, जिसमें सियासी उठापटक होते रहती है। हम आपको याद दिला दें कि नेहा सिंह राठौर ने बिहार में काबा ये गीत भी गाया था, जो कि बेहद फेमस भी हुआ था। इस गीत के बाद बिहार में सियासत भी गर्म हुई थी। उन्होंने होली के समय जब बंगाल में चुनाव थी तब भी एक गीत गाया था, जिसमें ममता दीदी को लताड़ा था। वह अक्सर तंज भरे गीत लिखती हैं और फिर से आज उन्होंने कंगना के ऊपर गीत लिखकर माहौल को गर्म कर दिया है। हम आप तक ऐसे ही अपडेट्स पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे ओम प्रकाश है, मैं हर्षिता सिंह, धन्यवाद। अगर ये खबर पसंद आई हो तो इसे शेयर करना ना भूलें।